Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात करें हमारे daily current affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 13 July 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि जी ट्वेंटी के लिए भारत के नए शेरपा के रूप में किसे चुना गया है? इसका करेक्ट आंसर था अमिताभ कांत। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर था 11 जुलाई। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। जून के लिए ICC men's player of the month किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर है option number D Jonny Bairstow. Details देख लो। तो इंग्लैंड के बल्लेबाज जॉनी बेयरस्टो को जून के लिए ICC player of the month का पुरस्कार दिया गया है। उन्होंने प्लेयर ऑफ द मंथ पुरस्कार प्राप्त करने की दौड़ में अपनी टीम के साथी जो रूट और न्यूजीलैंड के बल्लेबाज डेरिल मिशेल को हराया। उन्होंने पिछले महीने न्यूजीलैंड के खिलाफ शानदार प्रदर्शन के बाद खिताब जीता था। दक्षिण अफ्रीका की बल्लेबाज मारिजाने कैप ने जून 2022 के खिताब के लिए महिला प्लेयर ऑफ द मंथ हासिल किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस राज्य में देवघर हवाई अड्डे का उद्घाटन किया? इसका करेक्ट आंसर है option number D Jharkhand. Details देख लो। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने झारखंड के देवघर का दौरा किया और 400 करोड़ रुपए के देवघर हवाई अड्डे सहित 16,835 करोड़ रुपए के विकास परियोजना का शुभारंभ किया। उन्होंने अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स देवघर को भी राष्ट्र को समर्पित किया, जो 1100 करोड़ रुपए की लागत से बना है। देवघर हवाई अड्डा बैद्यनाथ धाम को सीधी कनेक्टिविटी प्रदान करेगा, जो एक धार्मिक स्थल है जहां हर साल देश भर से लाखों तीर्थ यात्री आते हैं। बैद्यनाथ धाम में वार्षिक श्रावणी मेला 14 जुलाई को शुरू हो रहा है। बात करें यहाँ पर झारखंड की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है पंचेत डैम दामोदर, तेनुघाट डैम दामोदर। झारखंड की कैपिटल है रांची, चीफ मिनिस्टर है हेमंत सोरेन, गवर्नर है रमेश बाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, शहीद भगत सिंह कप किस खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर है option number C football. Details देख लो। तो राष्ट्रीय राजधानी में खेलों को बढ़ावा देने के लिए केजरीवाल सरकार ने शहीद भगत सिंह को समर्पित एक फुटबॉल कप की शुरुआत की।
शहीद भगत सिंह फुटबॉल कप के दौरान दो महीनों में 20 टीमों के बीच 98 मैच खेले जाएंगे। विजेता टीम को 5 लाख रुपए की पुरस्कार राशि से सम्मानित किया जाएगा, जबकि प्रथम और द्वितीय उप विजेता को क्रमशः ढाई लाख और एक लाख रुपए का पुरस्कार दिया जाएगा। शिक्षा एवं खेल निदेशालय द्वारा त्यागराज स्टेडियम में आयोजित प्रतियोगिता का उद्घाटन उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने किया। यहाँ पर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की बात करें तो केजरीवाल सरकार ने Delhi skill and entrepreneurship university के छात्रों के लिए रोजगार के अवसरों तक पहुंच को सक्षम करने के लिए यूनिसेफ के साथ एक नई पायलट परियोजना की घोषणा की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, स्वाधीनता संग्रामना सुरवीरो नामक गुजराती पुस्तक का विमोचन किसने किया? इसका करेक्ट आंसर है option number A Meenakshi Lekhi. Details देख लो। तो केंद्रीय विदेश और संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने 75 स्वतंत्रता सेनानियों पर लिखी गई एक गुजराती पुस्तक का विमोचन किया। यह पुस्तक हिंदू आध्यात्मिक और सेवा फाउंडेशन HSSF द्वारा तैयार की गई है। स्वाधीनता संग्रामना सुरवीरों नामक पुस्तक 75 फ्रीडम फाइटर्स का जश्न मनाती है और देश के लिए उनके द्वारा किए गए बलिदानों की कहानियों को साझा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस भारतीय ने दक्षिण कोरिया में ISSF विश्व कप चरण में अपना पहला स्वर्ण पदक जीता है? करेक्ट आंसर है option number C Arjun Babuta. Details देख लो। तो निशानेबाजी में भारत के अर्जुन बाबूता ने दक्षिण कोरिया के चांगवोन में अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ ISSF विश्व कप चरण में अपना पहला स्वर्ण पदक जीता है। उन्होंने फाइनल में टोक्यो 2020 के रजत पदक विजेता लुकास कोजेनिस्की को हराया। अर्जुन बाबूता ने लुकास कोजेनिस्की से आगे आठ पुरुष रैंकिंग राउंड में भी शीर्ष स्थान हासिल किया था। इनके अलावा भारत के पार्थ मखीजा चौथे स्थान पर रहे। नए राष्ट्रीय विदेशी राइफल कोच थॉमस फार्नी के तहत यह भारत का पहला पदक था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रक्षक प्लस योजना को लागू करने के लिए किस बैंक ने भारतीय वायुसेना के साथ समझौता ज्ञापन MOU पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका करेक्ट आंसर है option number B Punjab National Bank. Details देख लो। तो पंजाब नेशनल बैंक PNB ने अपने प्रमुख योजना PNB रक्षक प्लस के तहत रक्षा कर्मियों को विशेष रूप से डिजाइन किए गए उत्पाद प्रदान करने के लिए भारतीय वायुसेना IAF के साथ एक समझौता ज्ञापन MOU पर हस्ताक्षर किए हैं। भारतीय वायुसेना की ओर से PNB के MD और CEO अतुल कुमार गोयल और वायुसेना प्रमुख air chief marshal Vivek Ram Chaudhari के बीच समझौते का आदान प्रदान किया गया। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। PNB रक्षक प्लस के तहत 50 लाख रुपए का व्यक्तिगत दुर्घटना मृत्यु कवर, 100 लाख रुपए का हवाई दुर्घटना मृत्यु बीमा कवर और व्यक्तिगत दुर्घटना स्थायी कुल विकलांगता के लिए 50 लाख रुपए का कवर शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भगवानी देवी डागर का संबंध किस क्षेत्र से है? करेक्ट आंसर है athletics, that is option number D.
डिटेल्स देख लो और साथ में फोटो अटैच्ड है। तो 94 वर्षीय भगवानी देवी डागर ने 10 जुलाई 2022 को फिनलैंड में विशेष मास्टर्स एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में एक स्वर्ण और दो कांस्य पदक जीते। भगवानी देवी ने 100 स्प्रिंट स्पर्धा में 24.74 सेकंड के समय के साथ स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रच दिया। वह हरियाणा की रहने वाली हैं। उनके पोते विकास डागर भी अंतर्राष्ट्रीय पैरा एथलीट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत में इंटरनेट के जनक कहे जाने वाले बीएसएनएल के किस पूर्व प्रमुख का हाल ही में निधन हो गया? करेक्ट आंसर है option number C, Brijendra Kumar Singhal. Details देख लो। तो विदेश संचार निगम लिमिटेड के पूर्व अध्यक्ष बृजेंद्र कुमार सिंघल का निधन हो गया। वह 82 वर्ष के थे। उन्हें भारत के इंटरनेट के जनक के रूप में जाना जाता था। एक आईआईटीएन सिंघल ने 1991 में बीएसएनएल का कार्यभार संभालने के लिए उपग्रह संचार कंपनी इनमारसेट को छोड़ दिया था। उनकी देखरेख में कंपनी ने भारत की इंटरनेट सेवा शुरू की और अपनी तत्कालीन सबसे बड़ी वैश्विक डिपॉजिटरी रसीद जारी की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस देश ने अधिक विदेशी पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए यात्रियों के लिए डिजिटल नोमैड वीजास की घोषणा की है? करेक्ट आंसर है Indonesia, that is option number A. Details देख लो। तो इंडोनेशिया ने अधिक विदेशी पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए यात्रियों के लिए डिजिटल नोमैड वीजास की घोषणा की है। डिजिटल नोमैड वे लोग हैं जो अलग-अलग जगहों की यात्रा करते हुए रिमोटली काम करते हैं और अपनी अर्जित आय को उस देश में खर्च करते हैं जहां वे यात्रा कर रहे हैं। वे एक भौगोलिक क्षेत्र में रहना पसंद करते हैं और काम करते करते नए जगहों को एक्सप्लोर करते हैं। Digital nomad visa in remote workers को अलाउ करेगा इंडोनेशिया में रहने के लिए tax free including Bali. Last question देख लो आज के सेशन के लिए। यूरोप का सबसे पुराना मानव जीवाश्म हाल ही में किस देश में पाया गया है? करेक्ट आंसर है option number C, Spain. Details देख लो। तो स्पेन में पुरातत्वविदों को एक प्राचीन जबड़े की हड्डी मिली है जो उन्हें यूरोप के कुछ सबसे पुराने मानव पूर्वजों के चेहरे को देखने में मदद कर सकती है। यह आश्चर्यजनक खोज जो लगभग 1.4 मिलियन वर्ष पुरानी हो सकती है। उत्तरी स्पेन के बर्गोस प्रांत में अटापुरका पर्वत में गुफाओं के पास एक ऊपरी जबड़े और गाल की हड्डी का जीवाश्म टुकड़ा पाया गया। अब तक यूरोप में पाया जाने वाला सबसे पुराना होमिनिड जीवाश्म 2007 में उसी स्थान पर पाया गया था जो 1.2 मिलियन वर्ष पुराना था। बात करें यहाँ पर स्पेन की तो इसकी कैपिटल है मैड्रिड, करेंसी है यूरो। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो जून महीने के लिए ICC men's player of the month बने हैं जॉनी बेयरस्टो। झारखंड में देवघर एयरपोर्ट का उद्घाटन किया गया। शहीद भगत सिंह कप फुटबॉल से रिलेटेड है। स्वाधीनता संग्राम सुरवीरो गुजराती बुक को मीनाक्षी लेखी ने रिलीज किया।
I double S F world cup stage में फर्स्ट गोल्ड हासिल किया अर्जुन बबूता ने। रक्षक प्लस स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए इंडियन एयरफोर्स ने पंजाब नेशनल बैंक के साथ एमओयू साइन किया। भगवानी देवी डागर एथलेटिक्स से जुड़ी हुई हैं। इंडिया में फादर ऑफ इंटरनेट कहे जाने वाले और बीएसएनएल के चीफ ब्रिजेंद्र कुमार सिंघल का निधन हो गया। डिजिटल नोमैड वीजास की घोषणा इंडोनेशिया ने की है और oldest European human fossil Spain में पाया गया। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस कब मनाया जाता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, विंबलडन ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.